इस वीडियो में हम लोग मस्सों के बारे में बात करेंगे, जिसे लोग सामान्य भाषा में मस्से टर्म यूज़ कर देते हैं किसी भी आउटग्रोथ के लिए, किसी भी आउटपाउचिंग के लिए। तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या है मस्से ये, और Skin Tags के बारे में थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। तो साधारण भाषा में लोग कोई भी स्किन से आउटपाउचिंग हो, ग्रोथ हो, काले रेड कलर के या स्किन कलर्ड के, गर्दन पे, चेहरे पे, कांख में, जांघ पे, तो उन सबको लोग मस्से बोल देते हैं, एक कॉमन टर्म। लेकिन इसको अलग तरीके से थोड़ा जानना अच्छा रहेगा ट्रीटमेंट वाइज से भी एंड उसके प्रिवेंशन, स्प्रेड, इन सब चीज़ों के भी पर्सपेक्टिव से भी इन चीज़ों को जानना होगा। तो जो फेस और इस रीजन में जो कॉमन आउटग्रोथ है उसके बारे में हम लोग कुछ बात कर लेते हैं। तो जो सबसे जो कॉमन प्रॉब्लम होती है वो Skin Tags होती हैं। तो स्किन टैग जो होता है इसको मेडिकल टर्म में एक्रोकॉर्डन बोला जाता है। ये जो होता है बहुत ही सॉफ्ट से, बिल्कुल मुलायम से ग्रोथ होते हैं। ये स्किन कलर हो सकते हैं ग्रोथ, और डार्क भी हो सकते हैं, ब्लैकिश कलर के, ब्राउनिश कलर के, और अधिकांश लोगों में गर्दन के आसपास की स्किन पे या कांख वाली जो स्किन होती है वहाँ पर कांख की स्किन में ये देखने को मिल जाते हैं। तो इनका जो साइज़ होता है साधारणतः बहुत छोटे-छोटे साइज़ के होते हैं, एक एम एम, दो एम एम या चार एम एम के, लेकिन कभी-कभी बड़े साइज़ के भी देखने को मिल सकते हैं। पाँच सेंटीमीटर के भी स्किन टैग देखने को मिल जाता है, विशेष करके जांघ की स्किन के आसपास में काफ़ी बड़ी संख्या में इस, बड़े साइज़ में स्किन टैग देखने को मिल सकता है। स्किन टैग की एक खासियत ये होती है कि अधिकांश केसेस में इनमें पेडिकल होता है, मतलब एक नैरो स्टॉक होगा और उसके बाद एक बड़ा सा ग्लोब्यूल, मतलब छोटा सा उसका, ऐसे समझे जैसे आम आप कल्पना कर सकते हैं कि आम जैसे लटका हुआ है तो एक पेडिकल होता है पतला सा और फिर आम का फल उससे लगा होता है। तो उसी तरह से स्किन टैग भी होता है कि एक पेडिकल उसके बाद स्किन। और ये जो स्किन टैग होते हैं ये एसिम्टोमेटिक होते हैं, मतलब इनमें कोई लक्षण नहीं होती है। दूसरी जो महत्वपूर्ण चीज़ ये होती है कि Skin Tags जो होते हैं वो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल नहीं सकते हैं और खुद के शरीर में भी Skin Tags फैल नहीं सकते हैं। जैसे आपको एक स्किन टैग है गर्दन पे, फिर आपके गर्दन पे दूसरा स्किन टैग निकला या कांख में निकला, तो इसका मतलब ये है कि ये खुद से निकला है, मतलब अंदर से कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से निकला है। ऐसा नहीं है कि इस स्किन टैग से ये वाला जो है फैल गया, फैल के हो गया, क्योंकि इसका इम्प्लीकेशन है। एक प्रॉब्लम होती है जो हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, Warts जिसे बोला जाता है, उसे भी लोग मस्से समझते हैं। और आइडियली मस्से उसे ही समझा जाना चाहिए, Warts को ही।
तो Skin Tags एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में नहीं फैल सकता है, खुद के शरीर में भी एक जगह से दूसरे जगह नहीं फैल सकता है। तो स्किन टैग होने का कारण क्या होता है? तो स्किन टैग जो होता है कई बार अपने आप हो जाते हैं और काफ़ी लोगों में अंडरलाइंग ओबेसिटी, मोटापा, ज़्यादा वजन होना इसका कारण होता है और इसी कारण से इसका जो एसोसिएशन है, डायरेक्ट एसोसिएशन होता है इंसुलिन रेजिस्टेंस से। मतलब जो इस इंसुलिन है वो अच्छे से फंक्शन नहीं कर पा रही है और आपको डायबिटीज़ के रिस्क पर, डायबिटीज़ के पाथ पर ले जा कर के रख देती है। इसीलिए जो Skin Tags होती है अधिकांश केसेस में एकेंथोसिस नाइग्रिकेंस नाम की एक स्किन की बीमारी जिसमें स्किन का रंग डार्क हो जाता है और स्किन सॉफ्ट मैमिलेटेड फोल्डिंग के रूप में, मतलब थोड़ी खुरदुरी और उसमें फोल्डिंग्स बहुत ध्यान से देखने पे थोड़ा ऊपर नीचे स्किन का पैटर्न देखने को मिलता है, गर्दन में, कांख में और कभी-कभी चेहरे के साइड में, माथे पे या आँख के आसपास की स्किन पे, और उस पर छोटे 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 Skin Tags लगे होते हैं। कभी-कभी ये सारी चीज़ें एब्सेंट होती हैं, केवल Skin Tags होते हैं। कुछ केसेज में Skin Tags जो होती है वो जेनेटिक्स की वजह से भी हो सकती है, मतलब कि फैमिली में स्किन टैग है तो आपको भी स्किन टैग मिल सकती है। लेकिन ये ध्यान देना है कि स्किन टैग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में किसी इन्फेक्शन की वजह से नहीं फैलती है। जैसे आपके फैमिली में किसी मेंबर को है स्किन टैग, तो ये नहीं है कि दूसरे व्यक्ति उससे दूरी बना लें या फिर उसके कपड़ों को इस्तेमाल ना करें क्योंकि स्किन टैग फैल जाएगा। तो स्किन टैग यदि आपको होता है तो उसमें जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन हो सकता है या मेटाबॉलिक रीजंस हो सकते हैं, लेकिन इन्फेक्शियस रीजन होने के संभावना नहीं होती है या नील होती है, जीरो होती है। तो ये चीज़ ध्यान देना है स्किन टैग में। तो इसी तरह से कुछ जो Warts होते हैं, मस्से होते हैं, उसको भी लोग स्किन टैग से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अब ये समझना है कि मस्से जो होते हैं वो ट्रूली Warts होते हैं, Warts को मस्से समझना चाहिए। तो जो मस्से होते हैं वो खुरदुरे होते हैं, रफ होता है उनका सरफेस, और यूजुअली पैपुलेशंस, माइक्रो पैपुलेशन, मतलब उनके सरफेस जो होगा वो ऐसे खुरदुरे इस तरह का टेक्सचर होगा उनका सरफेस पे, ध्यान से देखेंगे या लेंस से देखेंगे तो मतलब उसमें माइक्रो प्रोजेक्शंस होंगे जो कि Skin Tags में यूजुअली नहीं देखने को मिलते हैं। तो Warts जो होते हैं वो इन्फेक्शियस एटियोलॉजी के होते हैं। तो ये एक वायरस होता है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, जो Warts पैदा कर सकता है। तो Warts आपकी बॉडी के ऑलमोस्ट किसी भी साइट को अफेक्ट कर सकता है, जैसे आपके फेस पे हो सकते हैं Warts, गर्दन पे, कांख में, आपके जेनाइटल्स पे Warts हो सकते हैं, आपके पाम सोल पे, हथेली पे, तलवे पे, इन सब जगहों पर भी हो सकते हैं। तो Warts भी यूजुअली स्किन टैग की तरह ही एसिम्टोमेटिक होते हैं, मतलब उनमें लक्षण नहीं होता है अनटिल अनलेस Warts कुछ विशेष सर्कमस्टेंस, जैसे पामो प्लांटर Warts पेनफुल हो सकते हैं। Warts की यदि ब्लड सप्लाई ऑब्स्ट्रक्ट हो गई तो वो भी पेनफुल हो सकता है।
Warts को skin Tags से इसलिए डिफरेंशिएट करना ज़रूरी है क्योंकि Warts इन्फेक्शियस है और ये फैलता है। तो ये कैसे फैल सकता है? एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैल सकता है, उसके कपड़े शेयर करने से, उसके क्लोज कांटेक्ट में आने से। सेविंग करा रहे हैं आप, जैसे किसी Wart वाले व्यक्ति, किसी के बियर्ड एरिया में Warts हैं, सामान जो यूज़ किया गया वही सामान आप पर इस्तेमाल कर दिया गया। जैसे जो बियर्ड वाला Wart होता है ये बहुत कॉमनली नाई के दुकान से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलता है। जैसे उसने सेविंग किया, ब्लेड चेंज नहीं किया, सामान टॉवल नहीं चेंज किया, हाथों को प्रॉपरली स्टरलाइज नहीं किया, क्लीन नहीं किया, धोया नहीं, तो वो वहाँ से Wart लेकर के दूसरे जिन पे Warts नहीं था उनको फैला दिया। तो बियर्ड एरिया या हेयर लाइन पे जहाँ पर रेजर चलाता है नाई आपका, तो वहाँ से फैला सकता है। जो हाथ उथ के Warts होते हैं, जैसे आपने किसी Wart संक्रमित व्यक्ति से हाथ मिलाया, उसके कॉन्टेमिनेटेड ऑब्जेक्ट्स को छुआ, तो उस कंडीशन में आपको भी Warts हो सकता है। तो इसीलिए Wart को skin Tags से डिफ्रेंशिएट करना ज़्यादा ज़रूरी है। नेक्स्ट जो चीज़ होती है मैचिंग, जिसको लोग मस्से बोल देते हैं, DPN, डर्मेटोसिस पैपुलोसा नाइग्रा। तो ये जो होता है छोटे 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 ब्राउन ब्लैकिश कलर के बम्प होते हैं और स्मूथ बम्प्स होते हैं। मतलब जो हमने Wart में पेपिलेशंस बात किया था कि ऐसे ऐसे माइक्रो प्रोजेक्शंस देखने को मिलेगा, ये DPN में एक ग्लोब्यूल, मतलब गोल सा छोटा सा दाना, छोटे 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 दाने फेस पे या गर्दन में या बॉडी में दूसरे जगह पर देखने को मिल सकते हैं। तो DPN जो होता है उसमें मल्टीपल रीजन्स पाए गए हैं। ये भी एसिम्टोमेटिक दाने होते हैं, बारीक दाने, बारीक ब्लैकिश ब्राउनिश दाने जो कि कॉस्मेटिकली देखने में ख़राब लगते हैं। तो इसमें सन डैमेज का रोल पाया गया है। कुछ स्टडीज़ में ये भी ह्यूमन पैपिलोमा वायरस से एसोसिएटेड पाया गया है, लेकिन क्लियर कट ये इसका इटियोलॉजी बहुत अच्छे से पता नहीं है और बहुत ही इन्फेक्शियस इटियोलॉजी होने का प्रमाण बहुत स्ट्रांग नहीं पाया गया है। ज़्यादा प्रमाण सन डैमेज की तरफ पाया गया है, क्रोनिक सन डैमेज, इसीलिए फेस और नेक जो होता है कॉमन रीजन देखा जाता है। तो इनका जो साइज होता है एक से दो एम एम, बहुत ही छोटे होते हैं। इसी तरह एक एंटिटी होती है Seborrheic Keratosis या स्टको केराटोसिस। इसमें ब्राउनिश कलर का ऐसा लगेगा कि कॉम्पैक्ट सा, मतलब बिल्कुल ऐसा लगेगा कोई चीज़ ले जा करके स्किन के ऊपर टाइट सा मटेरियल स्किन के ऊपर चिपका दिया गया है और ऐसा लगेगा कि उसको रगड़ करके आप उसे खुद ही गिरा सकते हैं। इसीलिए इसका नाम स्टको, मतलब कि कुछ चीज़ जा करके स्टक कर गई है, चिपक गई है स्किन पे और बहुत सॉलिड सा ऐसा स्किन का स्किन का प्रोट्यूबरेंट मास नहीं दिखेगा आपको, ऐसा लगेगा बाहर की कोई चीज़ जा करके फॉर्मली मजबूती से स्किन पे चिपक गई है, खुरदुरी सी काली सी मटेरियल चिपक गई है। तो ये जो होती है Seborrheic Keratosis, ये लेट एजेस में देखी जाती है और ये एजिंग का साइन, मतलब जैसे नॉर्मल जीवन का ढलान बोल सकते हैं, उसका लक्षण होता है। और इस ये यूजुअली इन्फेक्शियस नहीं होता है एंड एजिंग का साइन होता है, क्रोनिक सन डैमेज का साइन होता है। तो ये सब इम्पॉर्टेंट चीज़ें थी जिनको कॉमनली मस्सों का टर्म दिया जाता है, लेकिन आइडियली मस्से Warts को ही बोले जाने चाहिए, जो दूसरी चीज़ें थी उनको नहीं बोले जाने चाहिए। इसी तरह से बॉडी पे रेड कलर के दाने होते हैं, छोटे-छोटे रेड कलर के, एक जैसे दिखने वाले, बिल्कुल रेड कलर के, जिनकी स्किन गोरी होती है, बिल्कुल वाइट होती है, उनमें बहुत ही क्लियरली प्रोमिनेंट होते हैं छोटे-छोटे छोटे-छोटे दाने रेड कलर के। कुछ लोग उसे रेड तिल बोल देते हैं, लाल मस्से बोल देते हैं, लेकिन मेडिकल टर्म में उन्हें Cherry Angioma बोला जाता है। तो ये Cherry Angioma भी यूजुअली सामान्यतः एजिंग का साइन होता है, मतलब उम्र के ढलान का साइन होता है। कुछ रेयर सर्कमस्टांसेस में ही ये कुछ लीवर डिसऑर्डर इन सब से भी एसोसिएटेड हो सकता है। तो ये सब चीज़ें जो हमने डिस्कस की, ये सब आ, लोग सामान्यतः मस्से बोल देते हैं। इसी तरह से जब इनके ट्रीटमेंट की बात आती है तो जो skin tag होता है उसमें कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स को आपको ध्यान में रखना होता है। काफ़ी लोग इसके लिए होम रेमेडीज़ पूछते हैं कि कुछ घरेलू चीज़ बता दें, लेकिन ये चीज़ ध्यान देना है कि होम रेमेडीज़ से लोगों को फ़ायदा होने से ज़्यादा इन चीज़ों में नुकसान होने का ज़्यादा चांस हो जाता है। जैसे skin tag में क्या करते हैं लोग कि थ्रेड लेकर के, जैसे कोई बड़ा skin tag है तो उसके पेडिकल पे थ्रेड से खूब ऑक्लूड कर देते हैं। तो छोटे skin tag तो कई बार बिना किसी कॉम्प्लिकेशन के गिर जाते हैं, लेकिन बड़े skin tag में जिसमें प्रॉपर ब्लड सप्लाई होता है तो वो skin tag थ्रोम्बोज्ड हो जाती है, उसकी ब्लड सप्लाई रुकने से वो काली पड़ जाती है और कभी-कभी बहुत ज़्यादा पेनफुल हो जाती है। तो अक्सर पेशेंट भागते हुए हम लोगों के पास आता है कि हमने किसी के बताने पे उसमें थ्रेड बांध दिया था कि थ्रेड बांधने से कट के गिर जाएगा। तो ये बिल्कुल ही रॉन्ग टेक्निक है। तो इससे क्या होता है कि पेन हो जाता है, इस्कीमिया हो जाता है, दर्द होने लगता है और उसे तुरंत सुन करके नम्ब करके लेज़र से या कॉटरी से हटाना पड़ता है। इसी तरह से गांव के एरिया में बहुत पॉपुलर है चूना। चूना और सर्फ का इस्तेमाल करना। मस्सों में किसी भी प्रकार का आउट पाउचिंग ग्रोथ है तो उस पर चूना या सर्फ का मिक्सचर लेकर के रख दिया।
तो चूना जो होगा वो आपकी स्किन को चूना लगाएगा, तो चूना जो है वो आपको बिल्कुल नहीं इस्तेमाल करना है। चूना क्या होता है, स्किन को बर्न कर देता है। ठीक, इस चार बंदे मस्से तो गिर जाएंगे निश्चय ही, आपको जो मस्से हैं स्किन टैग में उसमें सफलता तो मिल जाएगी चूना रखने से या सर्फ रखने से, लेकिन आपकी स्किन इतनी सीवियरली बर्न हो जाएगी कि मोटा स्कार बन जाएगा। और जो स्कार होता है फिर उसको करेक्ट करना एक टफ काम होता है डॉक्टर के लिए भी, और आपको भी बहुत सफ़र करना पड़ेगा, कॉस्मेटिक सर्जरी से गुजरना पड़ेगा, पैसे, समय, सब चीज़ खर्च होंगे। और कई बार ऐसा भी होगा कि सब तरह की सर्जरी के बाद भी आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा, मतलब कुछ न कुछ डिसफिगरिंग स्पॉट छोड़ करके ही चला जाएगा। इसी तरह से कुछ लोग अगरबत्ती से जलाते हैं, अगरबत्ती लेकर के उसे बर्न कर देंगे, तो फिर वही बात हुई, आपने बर्न किया, यदि सरफेस पे बर्न किया तो हो सकता है कि आपको डीप बर्न ना हो, लेकिन आपने तेज बर्न कर दिया तो आपकी स्किन जल जाएगी, फिर से स्कार का कॉम्प्लिकेशन आ जाएगा। वहीं पर जो Warts हैं या Skin Tags हैं, इनका ट्रीटमेंट क्यों आपको एक्सपर्ट से लेना चाहिए, क्योंकि इन सब कॉम्प्लिकेशन से आपको बचना है और विदाउट एनी कॉम्प्लिकेशन से आप बच सकते हैं। Wart में इलाज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यदि आप इलाज नहीं करेंगे तो फिर वो फैलने के चांसेस होते हैं, बॉडी के दूसरे साइड्स में फैल सकता है, और जितना ज़्यादा Wart होगा उतना ही ट्रीटमेंट कॉम्प्लेक्स होता जाएगा। जैसे मल्टीपल Warts हैं तो उनको सिंपल लेज़र या कॉटरी से आप नहीं हटा सकते हैं, फिर उसमें कुछ खाने वाली दवाइयाँ, कुछ immunotherapy, repeated sessions immunotherapy, vaccines के एमएमआर, बीसीजी, इन सब वैक्सीन से होकर के गुजरना पड़ेगा। जो छोटे दूसरे तरह के मस्से जैसे DPN, डर्मेटोसिस पैपुलोसा नाइग्रा या Seborrheic Keratosis की हमने बात की है, तो उन सब लीजन्स में सिंपल Wart, CO2 laser, इन सब चीज़ों से उसका इलाज आपका डॉक्टर करके उन्हें ठीक कर देगा। इसी तरह से जो Cherry Angioma था या रेड कलर के जो मोल्स थे या रेड Warts थे शरीर पे, तो उनको भी लेज़र के थ्रू हटाया जा सकता है, लेकिन इन्हें हटाना ज़रूरी नहीं है, मतलब क्योंकि ये फैलने वाली चीज़ें नहीं हैं, जस्ट देखने में थोड़ी सी कॉस्मेटिकली डिसफिगरिंग है, तो आप अपने हिसाब से ट्रीटमेंट को निर्धारित कर सकते हैं। मतलब आपको लगे कि तो हटवा लें, नहीं लगे तो इन्हें छोड़ सकते हैं, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है। तो इसमें मैंडेटरी कौन सी चीज़ थी हटानी? Wart थी, मस्से थे, जिनको ट्रू सेंस में मस्से बोला जाता है, वो मैंडेटरी चीज़ थी हटाना, ज़रूरी चीज़ था। बाकी चीज़ जैसे स्किन टैग, DPN या फिर Cherry Angioma या Seborrheic Keratosis, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इन्हें हटवाना चाहते हैं कि नहीं है, क्योंकि ये केवल कॉस्मेटिक प्रॉब्लम होते हैं।
कुछ केसेस में ही इन चीज़ों को हटाना ज़रूरी होता है, लेकिन Warts में आपको हटाना मैंडेटरी है क्योंकि ये धीरे-धीरे फैलता जाएगा और कभी-कभी पेनफुल भी हो जाता है और आप दूसरों के लिए भी रिस्क पैदा करते हैं क्योंकि ये फैलने वाली चीज़ है। तो इसीलिए Warts को तुरंत ट्रीटमेंट करके हटाना ज़रूरी होता है। तो ये सारी चीज़ें ब्रीफ में नॉलेज मैंने प्रोवाइड करने की कोशिश की और इसको आप अपने स्किन डॉक्टर से मिल करके इलाज करवा लें। Thank you.